तो गाइज़ आपका मेरे यूट्यूब चैनल पर बहुत बहुत स्वागत है और कई लोगों के अलग अलग सवाल आते हैं और कई लोगों ने ये बात लिखी थी कमेंट बॉक्स में कि क्या बीबीए कर लेना ठीक रहेगा या फिर डिप्लोमा कर लेंगे वो काफ़ी रहेगा। तो आज हम इसी के ऊपर बात करने वाले हैं कि ग्रेजुएशन में आपको क्या सेलेक्ट करना चाहिए, कितनी पढ़ाई ज़रूरी है, इन सारी चीज़ों के बारे में हम बात करने वाले हैं अपने इस वीडियो में। तो वीडियो को लास्ट तक देखना बिल्कुल मत भूलिएगा। चैनल पर नए हैं सब्सक्राइब कर लीजिएगा। अभी तक मुझे Instagram पर नहीं फॉलो किया है तो Instagram पर जरूर फॉलो कर लीजिएगा कर लीजिएगा। Instagram की आईडी आपको स्क्रीन पर दिख रही होगी तो जरूर फॉलो कर लीजिएगा। तो चलिए स्टार्ट करते हैं वीडियो। देखिए, अगर मैं बात करता हूं कि Digital Marketing आपको एज ए करियर लेके आगे बढ़ना है तो आपको एक चीज़ का खासा ध्यान रखना है। शुरू से मैं बोलता हूं, कई लोग ऐसे भी हैं जो चाहते हैं कि टेंथ और ट्वेल्थ के बाद अपना Digital Marketing को एज ए करियर लेके आगे बढ़ना अच्छी बात है, बिल्कुल आप लेके बढ़ सकते हैं, उसमें कोई परेशानी नहीं है। कई लोग ऐसे हैं जो कमेंट कर रहे थे कि हम बीबीए करना चाहते हैं, बीबीए करें या ना करें, या फिर हम आ, बात करें डिप्लोमा को लेके, या डिप्लोमा कर लेते हैं तो क्या सिर्फ उतना काफ़ी रहेगा। देखिए, मैं सिंपल से ही आपको ना एक बात बता देता हूँ कि आप ग्रेजुएशन कहीं से भी कर लीजिए, कोई मतलब ज़्यादा कोई परेशानी आपके लिए नहीं होने वाली है। मतलब आप ग्रेजुएशन कर लीजिए, आप बीए कर लीजिए, बीकॉम कर लीजिए, बीएससी कर लीजिए, बीबीए कर लीजिए, आप कहीं से भी कर लीजिए, लेकिन ग्रेजुएशन ज़रूर कर लीजिए। सिर्फ डिप्लोमा करके आप रुक मत जाइए कि बस डिप्लोमा कर लिया है काफ़ी है, ज़िंदगी इतनी में कट जाएगी। अब थोड़ा इससे एक स्टेप आगे लेके बढ़ते चलते हैं इसको। देखिए, ग्रेजुएशन काफ़ी नहीं है। मैं आप Digital Marketing क्या, आप किसी भी फील्ड को उठा के देख लीजिएगा, ग्रेजुएशन काफ़ी नहीं है पढ़ाई के लिए कि अगर आपने ग्रेजुएशन करके आपने जॉब तो ले लिया, बट अगर आपको फ्यूचर ग्रोथ चाहिए, मतलब आप चाहते हो कि आप एक अच्छा इनकम जनरेट करें, हो सकता है आपको आज नहीं तो कल बाहर जाने का मौका मिले, यूएस कनाडा में जॉब करने का मौका मिले, और तब आपके पास मास्टर्स की डिग्री ना हो और तब आप रिजेक्ट हो जाए, तब आप इस बात को लेके बहुत पछताएंगे कि आपने मास्टर्स नहीं की। मेरा आपसे सजेशन ये ज़रूर रहेगा कि आप मास्टर्स ज़रूर कर लीजिए, अपना पोस्ट ग्रेजुएशन ज़रूर कर लीजिए, क्योंकि वो ज़रूरी हो चुका है आज के डेट में। अगर आप नहीं करेंगे तो समझ लीजिए कि किसी कंपनी में आप, मान के चल रहा हूँ मैं, आप अमेज़न में जॉब कर रहे हैं, Digital Marketing हेड पर आप पहुंच चुके हैं, आपको 10 साल 12 साल का एक्सपीरियंस हो गया। अब कंपनी बोल रही है आप बहुत अच्छा काम कर रहे हैं इंडिया में, अब आपको कंपनी बोल रही है कि चलो आपने बहुत अच्छा काम किया है इंडिया में, अब हम आपको स्विच कर देते हैं यूएस का जो एरिया है आप वहाँ का देखिए। बट क्या आपने मास्टर्स किया है? अब आपने मास्टर्स वहाँ पर नहीं किया है तो 2 साल आपको लग जाते हैं मास्टर्स करने में, तो आप वहाँ पर रिजेक्ट हो जाते हैं। तो मैं आपसे ये उम्मीद करता हूँ कि आप अपना ग्रेजुएशन ख़त्म करने के बाद कॉरेस्पॉन्डेंस से ही कर लीजिए, लेकिन मास्टर्स ज़रूर कर लीजिए, क्योंकि रिज्यूमे में वो मेंशन होना ज़रूरी है।
देखिए, लाइफ बहुत ही ज़्यादा लंबी है, ठीक है, और आप, मैं मान के चल रहा हूँ आप 50 साल तक या 55 साल तक आप जॉब करोगे। अगर आपको मतलब 2-3 साल ही जॉब करना है तब तो आप मत कीजिए, कोई दिक्कत नहीं है। या फिर अपने अपने किसी का बिजनेस संभालना है, उस सेल्स में है तो आप ग्रेजुएशन करके आप अपना जो भी काम करना चाहते हैं वो कर सकते हैं। बट अगर आपको ना लॉन्ग टर्म में, अगर आपको लॉन्ग टर्म में अच्छा जॉब करना है और पैसा अच्छा कमाना है तो आपको एक चीज़ पर ज़रूर फोकस करना है, अपनी स्टडीज़ पे, और स्टडीज़ को आधे में नहीं छोड़ना है। और कोशिश कीजिए मास्टर्स ज़रूर कर लीजिए, कहीं से भी कर लीजिए, लेकिन कर ज़रूर लीजिए, अच्छी जगह से कर लीजिए जिसका थोड़ा सा वेटेज हो अगर कर रहे हैं तो। और अगर वो ऐड हो जाता है आपके रिज्यूमे में तो एक अलग वेटेज आपको मिलता है। ट्रस्ट मी, ट्रस्ट मी, आज आप नहीं करना चाह रहे, आज आप पढ़ाई नहीं करना चाहते हैं, लेकिन आने वाले टाइम में, फ्यूचर में आपको इसका बहुत ज़्यादा बेनिफिट मिलेगा। देखिए, आप समझ लीजिए कि 3-4 साल आपने खींच लिया, 5 साल खींच लिया, 8 साल खींच लिया, उसके बाद अगर किसी कंपनी में, अच्छी कंपनी में, IBM में समझ लीजिए कि ओपनिंग आई और वहाँ लिखा गया कि कंपलसरी है आपका मास्टर्स होना, तो आप तो वहाँ क्वालिफाई भी नहीं कर पाएंगे। मतलब इंटरव्यू की बात तो दूर की बात है, आप वहाँ क्वालिफाई भी नहीं कर पाएंगे, अपने स्टडीज़ के कारण आप छट जाएंगे। तो इसलिए मैं बोल रहा हूँ कि आप ग्रेजुएशन के बाद अपना मास्टर्स ज़रूर कर लीजिए। और ग्रेजुएशन की अगर मैं बात कर रहा हूँ तो ग्रेजुएशन आप कहीं से भी कर लीजिए, कोई परेशानी नहीं है उसमें, ठीक है। अगर अगर IT से कर लेते तो और ज़्यादा बढ़िया है, नहीं है तो फिर भी फिर भी कोई दिक्कत नहीं होता है। बाकी जो Digital Marketing का जो कोर्स है वो आपको कंटिन्यू तो करना ही करना है, वो उसके बारे में आपको पढ़ना ज़रूरी है। तो मुझे लगता है आपके सवाल का जवाब दे दिया है। अगर पसंद आया, यहाँ तक देखा तो एक लाइक करना बनता है, लाइक कर दीजिएगा, फ्रेंड्स के साथ शेयर कर दीजिएगा। और फिर मिलते हैं बहुत ही जल्दी नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए टेक केयर, नमस्कार।